नमस्कार, News18 India पर आप सबका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं नेहा पंत। आप देख रहे हैं आज का मुद्दा। पश्चिम बंगाल में कोरोना से हुई मौत के आंकड़ों पर विवाद शुरू हो गया है। BJP ने पश्चिम बंगाल सरकार पर मौत का आंकड़ा छिपाने का आरोप लगाते हुए ये दावा किया कि वहां सबसे कम कोरोना जांच हो रही है, जबकि मरीज बहुत ज्यादा हैं, इसीलिए राज्य में मौतें भी बहुत ज्यादा हो रही हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक मंगलवार यानी 5 मई की सुबह जारी हुए आंकड़ों के मुताबिक देश में हुई कुल एक सौ पचानवे मौतों में से अट्ठानवे लोग अकेले पश्चिम बंगाल के ही थे। अचानक बड़ी मौत के इस आंकड़े पर सवाल शुरू हो गए हैं। इस बीच ये भी कहा गया है कि पश्चिम बंगाल सरकार ने 1 मई के पहले भी आंकड़े जारी करने में आनाकानी की थी और अब 1 मई के बाद सीधे 4 मई को मौत का आंकड़ा जारी किया गया। केंद्र सरकार के सूत्रों का दावा है कि 1 मई को पहले 33 की मौत की बात कही गई, फिर 3 दिन बाद 2 और मौत की बात कही गई, जिससे कुल मौत का आंकड़ा 35 होना चाहिए। ऐसे में मौत का आंकड़ा 98 पहुंचने से BJP को पश्चिम बंगाल सरकार पर निशाना साधने का मौका मिल गया है। और सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या पश्चिम बंगाल की सरकार, ममता सरकार, मौत के आंकड़ों को छिपा रही है? तो आज क्या हुआ हम आपको ये भी बता रहे हैं किस तरह से 3 दिन तक पश्चिम बंगाल सरकार की तरफ से मौत के आंकड़े सामने नहीं आने के बाद जब आखिरकार एक सचिव की तरफ से, मुख्य सचिव की तरफ से हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया तो केंद्र और राज्य के आंकड़ों में साफ तौर पर फर्क देखने को मिला। और हमारे साथ आज की इस चर्चा पर खास मेहमान जुड़ गए हैं। मैं आपको बता दूं, हमारे साथ टीएमसी समर्थक बादल देवनाथ जी मौजूद हैं। उनसे हम चर्चा करेंगे कि क्या मौत के आंकड़े को छिपा रही है ममता सरकार। साथ ही BJP से अनिला सिंह हमारे साथ होंगी, डॉक्टर कुणाल साहा हमारे साथ हैं, इन्फेक्शंस डिजीज स्पेशलिस्ट हैं। इसके अलावा कोलकाता से हमारी संवाददाता आशिका सिंह हमारे साथ जुड़ गई हैं और जल्द ही हमारे साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर अमिताभ सिन्हा भी जुड़ेंगे। तो हम आपको बता दें कि ये सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है और अब जमकर इस मामले पर सियासत भी हो रही है। BJP नेता राहुल सिन्हा ने दावा किया कि पश्चिम बंगाल सरकार मौत के आंकड़े छिपाने की कोशिश में जुटी है।
अभी देखा सरकार का अंदर में मौत को लेके लड़ाई चल रहा है। जो चीफ सेक्रेटरी उनका घोषणा एक संख्या है और जो ऑडिट कमेटी उनका संख्या दूसरा है, दोनों को मिला ले 133 मौत इस राज्य में हुआ। आखिर में संख्या भी सच्चाई है कि नहीं, उसको लेके भी प्रश्न बहुत है। इसीलिए सरकार छुपाते छुपाते ऐसा जगह में पहुंच गया और छुपाने का कोई जगह नहीं है।
हम आपको बता दें, BJP IT cell के अध्यक्ष ने ममता सरकार पर जबरदस्त हमला बोला है। दरअसल BJP IT cell के जो अध्यक्ष हैं अमित मालवीय, उन्होंने बाकायदा डॉक्टर्स की एक चिट्ठी पोस्ट की है और डॉक्टर्स की इस चिट्ठी को पोस्ट करके कई सवाल पूछे हैं ममता सरकार से। ट्वीट क्या किया अमित मालवीय ने वो हम आपको बता दें। उत्तर बंगाल में mamata banerjee की तरफ से नियुक्ति के खिलाफ बगावत, लेकिन डॉक्टरों के एसोसिएशन की चिट्ठी में एक चीज परेशान करने वाली है, जिसमें उत्तर बंगाल से कोरोना पॉजिटिव मरीजों को सिलीगुड़ी लाने का आरोप लगाया गया है। क्या ये कोरोना स्पेशल अस्पताल केवल कागजों पर ही है? तो ये सवाल पूछते हुए अमित मालवीय कि अगर जो कोरोना के पेशेंट्स हैं उनको सिलीगुड़ी लाया जा रहा है जैसा कि लेटर में दावा किया जा रहा है, तो जो कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए अस्पताल की बात कही जा रही है, क्या वो अस्पताल सिर्फ और सिर्फ कागजों पर है? देखिए, सबसे पहले इस खबर को समझने के लिए हम सीधे चलेंगे पश्चिम बंगाल से। हमारे संवाददाता आशिका हमारे साथ जुड़ गई हैं। आशिका, ये बताइए, ताज़ा स्थिति पश्चिम बंगाल में कोरोना के मरीजों को लेकर क्या है और क्या वाकई में mamata banerjee की जो सरकार है वो आंकड़ों को छिपा रही है? सच क्या है? अब आशिका, हम आपके पास आगे आने की कोशिश करेंगे, माफ कीजिएगा आपका ऑडियो हम तक नहीं पहुंच रहा है। मैं।